दोस्तों, privatization को लेकर विपक्षी पार्टियों ने यहाँ पर एक बहुत ही funny meme बनाया है, जिसमें नरेंद्र मोदी जी एक रेडी में सारी चीज़ें सेल करने के लिए लेकर जा रहे हैं, जिसमें एयरपोर्ट भी है, रेलवे भी है और हाईवे भी है और साइड में टावर्स भी दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर मोदी जी बोल रहे हैं, देश बेच देंगे कौड़ियों के दाम, बस यही है हमारा काम। अब यहाँ पर सरकार का यह पक्ष है कि privatization का मतलब सेल या बेचना नहीं होता। विपक्षी पार्टियों का यह आरोप है कि ये privatization लगभग बेचने के ही बराबर है। अब इस सरकार और विपक्ष के आरोप प्रत्यारोप के बीच में आम आदमी के दिल में यह सवाल तो पैदा हो ही रहा है कि भाई सरकार आखिर चीज़ों को privatization क्यों कर रही है? क्या सरकार इन गवर्नमेंट के चीज़ों को संभाल ही नहीं पा रही? क्या इससे सच में सरकार को फ़ायदा नहीं हो रहा? और अगर नहीं हो रहा तो प्राइवेट कंपनीज इसे ख़रीद क्यों रही है? तो ऐसे कई सारे सवाल जनता के मन में पैदा हो रहे हैं। दोस्तों, इस privatization को लेकर आपका क्या ओपिनियन है, आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you so much guys.